हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Yuva 3 Pro Android mobile phone में अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आएगा, इसमें देखिए रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम करना क्या है कि आपको अपने व्हाट्सएप को है ना रीसेट करना है, यानी कि व्हाट्सएप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप अपने व्हाट्सएप को उंगली से आप दबा के रखेंगे तो आपका ना ये छोटा सा पेज ओपन होता है। इस पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है, ठीक है। आपका ये व्हाट्सएप का ऐप इन्फो का पेज ओपन होगा। इसमें आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले ना क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके पे टैप करना है। आपका ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा ही आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने व्हाट्सएप का ना डेटा क्लियर करना है, जिससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फ़ोन में अपडेट आ जाता है तो कभी बार पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं रहता है ना, तो इससे हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती हैं। तो फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड सिस्टम अपडेट पर टैप करना है। आपको इस वाले पेज पर अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है, जिससे आपके व्हाट्सएप की incoming call जो स्क्रीन पे शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको करना क्या है कि आपको अपने व्हाट्सएप को भी अपडेट करना है, ठीक है। अगर ये अपडेट नहीं है तो इसे अपडेट कर लेना है। कैसे करेंगे, देखिए आप अपने फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करेंगे ना, प्ले स्टोर में आपको सबसे ऊपर की साइड ना ये सर्च बार पे टैप करना है। सर्च बार पे टैप करेंगे, यहाँ पर आपको सर्च बार में व्हाट्सएप लिखना है, ठीक है ना। व्हाट्सएप लिख के आपको ना सर्च कर देना है। तो आपको जो है ये व्हाट्सएप के सामने अगर ओपन की जगह पे अगर अपडेट लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे अपडेट पे टैप करके अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। दोस्तों होता ही क्या है कि अगर हमारा व्हाट्सएप अपडेट नहीं रहता है ना तो इससे हमारे व्हाट्सएप के अंदर कुछ छोटी मोटी कमियां आने लग जाती हैं। तो इसलिए आपका अगर व्हाट्सएप अपडेट नहीं होता है तो इसलिए आपको इसे अपडेट कर देना है, अगर ओपन की जब अपडेट लिखा हुआ दिखाई देता है तो, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन को फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है।
इसके अंदर आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। इसके अंदर सबसे नीचे delete all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को ना रीसेट करने से पहले दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों मेरे बताए हुए इस वीडियो में सारे प्रोसेस आपको यूज़ करना है, इससे आपके व्हाट्सएप की जो incoming call screen के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।